Welcome to my channel Archana's arty hub. आज ये कांच की बॉटल है, दो ब्राउन कलर की है, इनको दोनों को मैं डेकोरेट करूँगी। तो मास्किंग टेप का यूज़ किया है दोनों में। तो इसके नेक तक मैंने मास्किंग टेप को लगाया है। उसके बाद मैंने लीव्स, जो ग्रीन लीव्स पेड़ से तोड़ी हैं, ये मोगरा जो होता है फूल, उसकी लीव्स हैं, तो उनका इम्प्रेशन देने के लिए उसको अटैच इस पर लगा रही हूँ, हल्के से चिपकाया है। उसके बाद फिर इस पर चारों तरफ रैंडमली अरेंज करना है, जिस तरह से भी लगाना है। और उसके बाद फिर ये मैंने मरून स्प्रे पेंट किया है इस पर। इसके बाद फिर एक सिल्वर कलर का भी हल्का लाइट टच दिया है इस पर, सिल्वर स्प्रे कलर। फिर इसको सूखने रख दिया। सूखने के बाद फिर जो लीव्स थी सब निकाल दिए मैंने। इन्हीं लीव्स का फिर यूज़ करेंगे, इसको फेंकना नहीं है। तो फिर ये लीव्स के प्लेस पे मैंने लाइट ग्रीन कलर और ग्रीन कलर दोनों कलर का इसके रिब्स और लीव्स को बनाने के लिए यूज़ किया है। ये पूरी बनके तैयार हुई। तो पीछे जो मेरा मास्किंग टेप की लाइंस थी, उन लाइंस को मैंने मल्टी कलर से हाईलाइट किया है। ब्लू कलर है, ऑरेंज कलर है, पिंक कलर है and yellow colour, golden yellow colour है। इस तरह से 4-5 कलर से मैंने उसको हाईलाइट किया है, चारों तरफ से उसको लगाया है। ऊपर एक येलो कलर से थोड़ा सा टॉप को राउंड किया है मैंने, बस इस तरह से पूरी बनके तैयार हो गई है चारों तरफ से। फिर ये गोल्डन येलो कलर है मेरे पास, उसे मैंने ब्रश से स्प्रे किया है। अब मैंने दूसरी बोतल शुरू की है, तो उस पर भी मास्किंग टेप का यूज़ किया है। इसको नेक तक मास्किंग टेप का यूज़ किया है। उसके बाद फिर ऊपर में जूट की जो डोरी है उसको फेविकॉल से मैंने चिपकाया है उसमें, और फिर उसको ब्राउन शू पॉलिश किया है, उसे ब्राउन कलर कर दिया है। उसके बाद जो मैंने पिछली बॉटल की थी उसकी जो लीव्स बची थी ब्राउन कलर, जो मरून कलर और सिल्वर कलर किया था, उन्हीं लीव्स को मैंने इस पर, मैंने बोला था उसको संभाल के रखा था, उन्हीं लीव्स को इस पर लगा दिया है। तो ये बहुत सुंदर दिख रही है। ये ग्रीन फ्रेश लीव्स हैं जो मैंने सुखा के रखी हैं, उन्हीं को चारों तरफ इसको अच्छे से लगा दिया है, जो ये ब्राउन कलर्स के साथ लगकर बहुत सुंदर दिख रही है।
इसको जहाँ भी जगह दिखती है या जहाँ भी समझ में आता है, जिधर जैसे भी उसी हिसाब से इसको अरेंज किया है। नेक से नीचे जहाँ जूट डोरी लगी है उससे नीचे नीचे मैंने चारों तरफ लीव्स लगाई हैं। और ये ब्राउन, इसमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी इसमें ब्राउन और सिल्वर कलर जो उसमें लग चुका था वो सब है। अब ये देखिए दोनों बॉटल तैयार हो गई हैं। अब इस पर मैं इसको सुखाने के बाद अब तैयार हो गई हैं। अब इस पर ग्लॉस वार्निश करूँगी। जो ग्लॉस वार्निश करने से ये इसमें शाइनिंग आती है और ये जो वर्क किया हुआ है, पेंट है जो भी है, मेरी लीव्स लगाई हुई हैं, पेपर मास्क जो टेप लगाई हुई है, मास्किंग टेप, पेपर टेप बोलते हैं, तो वो सबको प्रोटेक्ट भी करता है और शाइनिंग भी देता है। दोनों चीज़ें हैं इससे, तो इसलिए ये वार्निश करने से अच्छा रहता है। तो ये करने के बाद दोनों बॉटल्स पे थोड़ा अच्छे से उसका एक कोट करना है। करने के बाद इसको जब दोनों बॉटल पर हो जाएगा उसके बाद मैंने दोनों सूखने रख दिए हैं। सूख कर तैयार हो गया है। तो उसके बाद देखिए दोनों बॉटल बहुत सुंदर लग रही हैं। तो आप भी इसको ट्राई करें और यदि अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching my video.